सच्छी काल फ्रेंज वेलकम टू मैं चैनल परम सीचर और आज मैं आप सभी के साथ स्ट्रॉबरी श्रीखंट की रेस्पी शेयर कर लिए 500 ग्राम दही लिए और चनी हमने लेके एइसा गहरा बरतन लेना है जो चनी टच नहां हो बरतन से और हम इसे दही इसमे इस्टर है डालके रख देंगे 8-10 गंटे के लिए जिससे की दही का सारा पानी इस बरतन में आ जाएगा और फिर हम श्रीखंट बनाने की त्यारी मैं इसे इस तरह चनी में दही को डाल के रखेंगे 8-10 गंटे के लिए आप चाहें तो आपके पास अगर कोई मलमल का कपड़ा हो आप उसमें दही डाल के गांट लगा के अच्छे से रख सकते हैं तो उससे भी उसका पानी निकल जाएगा यह मैं इजी तरीका बता रहे हूं आपको कि आप इस तरह रख दे 8-10 गंटे के लिए और सारा पानी निकल जाएगा इस ट्रॉबरी शीखरण के लिए हमने दही को 8-10 गंटे हैंक करके रखाता अब इस तरह उसका पूबा पानी निकल गया और अच्छे से क्रीमी टेक्शर आ गया है सबते बहले हम उसे हाथ इसली है इससे इसका टेस्स बहुत अच्छा जागा 2 टेबल स्पून है सभी मिसमें एड करेंगे और ये इस ट्रॉबरी फ्रेश इसट्रॉबरी लिए हमने और अंधरे से 20 स्ट्रॉबर कि मिक्सी में ढाल एक पीस लिया प्युरर बना लिया और अब कि इसमें यह एड करे अच्छे से मिक्स करना हुआ है अच्छे से मिक्स करेंगे सबी चीजों को और हम थोड़ी सी छैरीं भी डालेंगे बहुत ही अच्छा डिजर्ट हो बहुत ही जल्दी बनने वाला हेल्थी डिजर्ट है अब बना सकते हैं यह नेचुरल कलर आया है स्टॉप भी फ्रेश लेने से किसी भी तरीकी पर एडिमेट चीज का यूज नहीं करा कलर के लिए हमने स्टॉपड़ी शीखन बनके तयार है आप भी मेरी रेसिपी को जरू ट्राय करें और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें थेंक्यू सो मच